नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel online study with DK पर। आज हम बात करेंगे current affairs के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो संबंधित होंगे हमारे aditya l1 mission से। तो बिना देर किए आइए और स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के कुछ current affairs के क्वेश्चन। तो चलिए बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, aditya l1 mission जो है अंतरिक्ष यान का जब सफलतापूर्वक प्रमोशन किया गया तो ये कब किया गया? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा क्योंकि कभी भी ये किसी भी एग्ज़ाम के अंतर्गत पूछा जा सकता है। प्रमोशन की बात करें यानी कि इसका जो प्रमोशन किया गया था वो कब किया गया था, तो यहाँ पर हम देखें तो 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर ये ध्रुवीय उपग्रह प्रमोचन यान जिसे P S L V C fifty seven के द्वारा पहुंचाया गया, ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के हरिकोटा, श्री हरिकोटा के दूसरे प्रमोशन पेज से aditya l1 अंतरिक्ष यान का सफलतापूर्वक प्रमोशन किया गया। तो देखिए यहाँ पर दो तीन प्रश्न इसमें बनते हैं। कब किया गया, एक हमारे लिए डेट इंपॉर्टेंट बन जाती है। इसी के साथ में ये P S L V C fifty seven जो है एक ध्रुवीय उपग्रह प्रमोचन यान है, तो किस यान से इसको भेजा गया था, तो ये यहाँ पर बनता है। और कहाँ से किस अंतरिक्ष केंद्र से भेजा गया, तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से भेजा गया, ये हमारे लिए तीसरा प्रश्न बनता है। तो इस प्रकार से हमें प्रश्न के अंदर भी और प्रश्न बनते हैं, उनको भी ध्यान में रखना चाहिए। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है हमारा aditya l1 mission जो है हमारा, इसके कुछ प्रमुख उद्देश्य क्या हैं। तो इसके कुछ प्रमुख उद्देश्यों को मैंने यहाँ पर शामिल किया है। वैसे इसके उद्देश्य और भी कुछ ज़्यादा है, पर थोड़ा सा जो मेन मेन उद्देश्य मैंने यहाँ पर लिया है। कुल मिलाकर यहाँ पर aditya l1 mission जो है इसके कुछ उद्देश्य हैं, जैसे कि सूर्य के निगरानी के ऊपर सूर्य के द्वारा जो उत्पन्न हवाएं, ऊर्जा, इन सभी का अध्ययन करने के लिए इसको यहाँ पर स्थापित किया गया है। अब इसके यदि हम वैज्ञानिक रूप से, यदि विज्ञान की दृष्टि से इसके उद्देश्यों को देखें तो सौर ऊपरी वायुमंडल, क्रोमोस्फीयर और कोरोना की गतिकी का अध्ययन करना है। सूर्य से कण की गतिशीलता के अध्ययन के लिए डेटा प्रदान करने वाले कण प्लाज्मा वातावरण का परीक्षण करना। प्लाज्मा एक पदार्थ की अवस्था होती है, जैसे हमारे ठोस द्रव गैस होते हैं, उसी प्रकार से एक पदार्थ की चौथी अवस्था भी होती है जिसे प्लाज्मा कहा जाता है। तो ये तारों में ही देखने को मिलती है, तो यहाँ पर वही प्लाज्मा ये शब्द यहाँ पर लिया गया है। कोरोनल और कोरोनल लूप प्लाज्मा का निदान, तापमान, वेग, घनत्व आदि का निरीक्षण करना और उन प्रक्रियाओं के क्रम की पहचान करें जो कई परतों में होती है और जो अंततः सौर विस्फोट की घटनाओं, सौर विस्फोट की घटनाओं की ओर ले जाती है। कोरोना में चुंबकीय क्षेत्र टोपोलॉजी और चुंबकीय क्षेत्र की माप, हवाओं की उत्पत्ति, संरचना, गतिशीलता आदि का अध्ययन और साथ ही साथ यह सूर्य के सोलर रेडिएशन और सूर्य के वातावरण और सूर्य के सौर हवाओं से आने वाले ऊर्जा और उसकी बल का अध्ययन यहाँ पर करेगा। तो ये इसके कुछ प्रमुख यहाँ पर उद्देश्य हैं। कुल मिलाकर के सीधी बात है, सूर्य की जो ऊर्जा है, उसके अंदर उत्पन्न हवाएं हैं, उसके जो चुंबकीय विकिरण हैं, इन सभी का अध्ययन इसमें शामिल होगा। आगे चलते हैं, आदित्य L1 में कितने पेलोड्स जो हैं वो शामिल किए गए हैं। तो आदित्य L1 के अंदर जो पेलोड्स हैं, जिन्हें हम नित भार भी कहते हैं, तो ये कितने शामिल हैं? तो देखिए आदित्य L1 जो है इसके अंदर पेलोड्स की संख्या जो है इसमें कुल यहाँ पर सात हमें पेलोड्स मिलेंगे, नित भार जो जिन्हें कहा जाता है, ये इसमें देखने को मिलेंगे। अब देखिए इनमें से इनकी थोड़ी सी कैटेगरी अलग-अलग होगी, जिनमें से जो चार हैं वो सूर्य के सुदूर संवेदन करने वाले होंगे और साथ ही साथ तीन जो रहेंगे वो यथास्थित प्रेक्षण करने वाले नितभार हैं। अब देखिए ये पेलोड्स क्या होते हैं, तो यहाँ पर हम डायग्राम के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो ये पेलोड्स दिख रहे हैं, जो नाम आपको दिख रहे हैं S U I T V E L C P A P A और साथ ही साथ H E L O S, ये सभी जो हैं ये पेलोड्स हैं जो कि इसमें निगरानी करने का कार्य यहाँ पर करेंगे और इसका अध्ययन करने का कार्य ये करेंगे। तो यही नितभार कहलाते हैं, इन्हीं को हम पेलोड्स कहते हैं। चलिए अगले प्रश्न की बात करें, आदित्य L1 सूर्य का अध्ययन करने वाला कौन सा अंतरिक्ष आधारित भारतीय मिशन होगा? तो देखिए सूर्य पर अध्ययन करने के लिए पहले भी कुछ मिशन जो हैं वो दूसरे देश की स्पेस एजेंसियों के द्वारा भेजे गए हैं, परंतु यहाँ पर भारत की बात करें तो भारत का ये पहला ही यहाँ पर रहने वाला है। तो aditya l1 सूर्य का अध्ययन करने वाला पहला अंतरिक्ष आधारित भारतीय मिशन होगा। सूर्य का अध्ययन करना, ये ध्यान आपको रखना है। और अंतरिक्ष यान को सूर्य पृथ्वी की प्रणाली के लैग्रेंज बिंदु L1 के चारों ओर एक प्रभामंडल कक्षा में रखा जाएगा, जो पृथ्वी से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर है। तो देखिए यहाँ पर इसका जो नाम रखा गया है L1, तो L1 रखने के पीछे उद्देश्य है इसे कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो इसे यहाँ पर पृथ्वी की जो कक्षा है उससे 1.5 मिलियन किलोमीटर्स दूर पर एक लैग्रेंज बिंदु है, वहाँ पर इसे स्थापित किया जाएगा और उसी से इसका नाम पड़ा है। aditya l1 को अंतरिक्ष तक पहुँचने के लिए किस प्रक्षेपक का उपयोग किया गया? तो वही प्रश्न आ गया, कौन सा प्रमोचन यान जो है इसमें उपयोग में लाया गया। तो यहाँ पर प्रक्षेपक अथवा प्रमोचक रॉकेट जो होते हैं उनका उपयोग अंतरिक्ष यान भी कह सकते हैं, उनको अंतरिक्ष तक पहुँचाने के लिए किया जाता है। जैसे कि अंतरिक्ष यान जो हमारा aditya l1 है ये इसको भेजने का काम जो है, इसको लेके जाने वाला काम जो है, जिसे हम प्रक्षेपक अथवा प्रमोचक कहते हैं। और भारत के पास दो प्रचलन प्रक्षेपक हैं, जो इसमें पहला ध्रुवीय उपग्रह प्रमोचक होता है जिसे रॉकेट PSLV, और दूसरा जो है भूतुल्यकाली उपग्रह प्रमोचक रॉकेट जिसे हम GSLV कहते हैं। तो यहाँ पर aditya l1 जो है वो किसके माध्यम से भेजा गया है, तो वो भेजा गया है PSLV के माध्यम से। और aditya l1 जो है इसको अंतरिक्ष तक पहुंचाने के लिए PSLV C57 प्रक्षेपक का उपयोग इसमें किया गया है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है aditya l1 किस लैग्रेंज बिंदु पर स्थापित किया जाएगा। तो हमने बहुत बार इसको नाम से सुना है L1, तो L1 मतलब कि यहाँ पर लैग्रेंज पॉइंट जो 1 है उस पर इसे स्थापित किया जाएगा। और यहाँ पर इन लैग्रेंज बिंदु को समझने के लिए हम देखें तो यहाँ पर आपको एक डायग्राम दिख रहा है और इस डायग्राम के अंदर यदि हम देखें तो यहाँ पर हमारी जो पृथ्वी है ये है और यहाँ पर है सूर्य। अब ये एक दो पिंड हो गए और इन दोनों पिंडों के बीच में कुछ बिंदु ऐसे होते हैं जहाँ पर इन दोनों के बीच में किसी प्रकार का कोई बल नहीं लगता है, जहाँ पर इन दोनों के बीच में लगने वाला जो बल होता है वो शून्य होता है। अब देखिए ये जो L1 बिंदु है ये यहाँ पर हमें दिख रहा है, तो यहाँ पर पृथ्वी है, पृथ्वी से इसे यहाँ पर स्थापित किया गया है और यहाँ से ये सूर्य को देखेगा। अब पृथ्वी से सूर्य की जो दूरी है हमारी ये 15 करोड़ किलोमीटर के लगभग में है और L1 बिंदु जो है हमारा यहाँ से ये लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर है, यानी कि लगभग यहाँ पर 1.5 मिलियन को यदि हम देखें तो 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर है, जबकि हमारी सूर्य से दूरी कितनी है, 15 करोड़ किलोमीटर। तो इस प्रकार से अब देखिए यहाँ पर जिस तरफ L1 बिंदु दिख रहा है तो पृथ्वी के अपोजिट साइड में खुद L2 बिंदु भी दिख रहा है, इसे हम लैग्रेंज बिंदु बिंदु L2 कहते हैं। उसी प्रकार से सूर्य का जैसे कि ये L1 इधर है तो इसका L3 जो होगा इधर होगा और इस प्रकार से दोनों के लिए ऊपर L4 है, नीचे L5 है। तो ये अलग-अलग लैग्रेंज बिंदु होते हैं और यहाँ पर L1 पर इसको भेजा गया है। चलिए आगे चलते हैं। भेजने की जो प्रक्रिया है इसको थोड़ा सा समय लगेगा वहाँ तक पहुँचने में। अब समय क्यों लगेगा तो यहाँ पर आप डायग्राम में देखते हैं, जैसे पृथ्वी से हम इसको भेजते हैं तो पहले उसकी एक छोटी कक्षा जो होती है जिसमें वो घूमता है, उसके बाद वो उसकी कक्षा का आकार बढ़ जाता है, फिर अगली कक्षा में, फिर अगली कक्षा में, और फिर करके वो यहाँ पर पहुँचता है और फिर यहाँ से वो स्थापित हो करके यहीं से वो अध्ययन करेगा। तो इस प्रकार से उसको भेजने की प्रोसेस होती है जिसमें थोड़ा सा समय लगता है। तो अलग-अलग कक्षाओं में उसको भेजा जाएगा और उसके बाद में फिर अंत में वहाँ पर पहुँचेगा। चलिए आगे देखते हैं। अब अगला प्रश्न हमारा जो है वो इसी से संबंधित है कि आदित्य L1 जो है L1 बिंदु पर इच्छित कक्षा में पहुंचने की उम्मीद कितने दिन है, मतलब वहां पर L1 तक पहुंचने में 15 लाख किलोमीटर की दूरी इसको तय करने में कितना समय यहाँ पर लगने वाला है। तो लैग्रेंज, लैग्रेंज बिंदु L1 की ओर स्थानांतरित कक्षा में स्थापित करने से पहले चार पृथ्वी कक्षीय प्रक्रियाओं से इसको गुजरना पड़ेगा। अभी जिनमें हमने बात की चार अलग-अलग कक्षाएं हैं और हर कक्षा जो एक कक्षा पूर्ण होने के बाद अगली कक्षा का आकार जो है वो बड़ा होता है। वहाँ पर इसको पहुँचने में लगभग 127 दिनों के बाद में ये हमारा जो इच्छित बिंदु है L1 वहाँ तक इसके पहुँचने की उम्मीद होगी। आगे चलते हैं अगला प्रश्न, लैग्रेंज बिंदु क्या है? अभी हमने जो बात की तो उन्हीं बिंदुओं को यहाँ पर भी समझ सकते हैं। लैग्रेंज बिंदु ऐसे बिंदु होते हैं जहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल शून्य होता है। गुरुत्वाकर्षण मतलब दोनों पिंडों के बीच में जो लगने वाला बल है वो शून्य होता है। दो ग्रहों के बीच जो गुरुत्वाकर्षण बल लगता है उस बिंदु पर वो शून्य होता है और इसी बिंदु को हम कहते हैं लैग्रेंज बिंदु। आगे देखते हैं लैग्रेंज बिंदु को यहाँ पर पांच अलग-अलग स्थानों में बांटा गया है जिनके ऊपर हम पहले बात कर चुके हैं, वही यहाँ पर आप फिर से देख सकते हैं। आगे देखिए aditya l1 जो है इसका पूरा नाम क्या है, या aditya l1 इसका नाम रखने के पीछे जो मतलब वजह है, और इस नाम से आप बहुत कुछ यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। जैसे आदित्य होता है तो आदित्य जो है वो सूर्य का एक पर्यायवाची नाम है। सूर्य के अनेक पर्यायवाची होते हैं जैसे दिनकर, भास्कर, आदित्य, रवि। तो वैसे ही यहाँ पर शब्द जो है आदित्य चुना गया है और L1 लेने के कारण जो है वो आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि L1 हमारा पहला लैग्रेंज बिंदु है और उसी बिंदु पर इसको स्थापित किया गया है, इसलिए इसमें इसका जो नाम पड़ा है वो aditya l1 पड़ा है। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न पर। aditya l1 जो है सूर्य के कितना पास जाएगा? तो यहाँ पर हमने बात की कि सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो दूरी है वो लगभग 15 करोड़ किलोमीटर है और ये पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर, जिसे हम 1.5 मिलियन भी कह सकते हैं, जैसा हमारा ऑब्जेक्ट कहीं पर आता है क्वेश्चन तो उसके अनुसार यहाँ पर हम उत्तर को ले सकते हैं। तो aditya l1 पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर रहेगा जहाँ पर L1 बिंदु है, और सूर्य से ये अभी भी क्या है, अब 15 करोड़ से आप 15 लाख को घटा दीजिए, बाकी बचा हुआ डिस्टेंस जो होगी, जो दूरी होगी, वह उतनी दूरी पर ही ये सूर्य के पास यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर इस प्रकार से एक उदाहरण समझ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर 15 लाख को हम घटाते हैं तो ये इतनी दूरी पर यहाँ पर रहेगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है आदित्य L1 में प्रयोग किए जाने वाले पेलोड कौन-कौन से हैं। तो अभी हमने बात की थी उसमें जो सात निधभार जो उपयोग में लाए गए हैं उनके नाम क्या-क्या हैं, उनका कार्य, इसे किसने बनाया है। तो यहाँ पर aditya l1 में प्रयोग की जाने वाले जो पेलोड हैं वो सैटेलाइट के निर्माता और उनके जो कार्य हैं वो हम समझते हैं। तो देखिए उसमें पहला जो पेलोड है जिसे हम निर्धार कहेंगे विजिबल एनिमेशन लाइन कोरोनोग्राफ, जिसे हम VELC कहेंगे, और ये भारतीय तारा भौतिकी संस्था के द्वारा इसको बनाया गया है। इसकी कार्य की बात करें तो ये कार्य, इसका जो प्रमुख कार्य है ये कोरोना परत के चुंबकीय क्षेत्र में क्लिनिकल पैरामीटर की जांच करना इसका उद्देश्य रहेगा। इसी प्रकार से दूसरा पेलोड्स जो है जिसमें, जिसका नाम है SUIT solar ultraviolet imaging telescope, ये inter university centre for astronomy and astrophysics के द्वारा बनाया गया है। ये एक संस्था है, इसके द्वारा इसको निर्मित किया गया है। इसके माध्यम से सौर किरणों का रूपांतरण और मापन उसमें किया जाएगा। आदित्य सोलर विंड एक्सपेरिमेंट, जिसे हम ASPX भी कहते हैं, ये भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला के द्वारा बनाया गया है। और इसके अलावा इसमें हमने देखा प्लाज्मा एनालाइजर, जिसे हम PAPA के नाम से जानते हैं, सोलर एनर्जी एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर जो कि सोलेक्स के नाम से है, high energy L1 orbiting x-ray और HELOS स्पेक्ट्रोमीटर भी यहाँ पर इसमें लगे हैं। साथ ही साथ इसमें एक मैग्नीटिमाइट MSG भी लगे होंगे और ये सारे उपकरण जो हैं ये हमारे भारत में ही बनाए गए हैं और हमारे भारत की और इसरो के साथ मिलकर काम करने वाली और भी संस्थाएं हैं जिनके द्वारा ये निर्मित किए गए हैं। चलिए आगे बात करते हैं, स्पेस एजेंसियों ने अभी तक कुल कितने मिशन सूर्य की तरफ जो है भेजे हैं। तो अमेरिका के साथ साथ जर्मनी, यूरोप और स्पेस की एजेंसियों ने अभी तक टोटल 22 मिशन जो है सूर्य की तरफ भेजे जा चुके हैं और भारत अभी तक सूर्य की तरफ एक भी मिशन पहले नहीं भेजा था। अभी हमारा ये पहला ही मिशन होगा जो सूर्य का अध्ययन करने वाला हमारा भारतीय मिशन होगा। तो यहाँ पर कितने मिशन पहले भेजा जा चुके हैं, तो 22 मिशन यहाँ पर पहले भेजे जा चुके हैं और ये तेईसवां हो गया जो कि हमारा भारत का है। आगे बात करते हैं aditya l1 सैटेलाइट कितने सालों तक चलेगा। तो वैसे इसके कार्यकाल की बात करें तो इसरो ने इसकी बनावट और मटेरियल के अनुसार लगभग पाँच साल की अवधि दी है, पर ये सही तरीके से चला तो यहाँ पर लगभग दस वर्ष तक ये कार्य कर पाएगा। aditya l1 mission के लिए आवंटित बजट की बात करें तो लगभग इसका जो बजट है वो आवंटित बजट था 400 करोड़ रुपए के करीब में था। अगला प्रश्न है Aditya L1 Lagrange point one पर कब तक पहुंच जाएगा। तो यहाँ पर यदि हम डेट की बात करें तो इसरो के मुताबिक 6 जनवरी 2024 तक Aditya L1 Lagrange point one पर पहुंचने की इसकी उम्मीद है। आगे चलते हैं aditya l1 के वज़न के बारे में। तो aditya l1 का जो कुल वज़न है वहाँ पर कितना है, तो ये है लगभग एक हज़ार चार सौ अस्सी दशमलव सात किलोग्राम के करीब में।
अगला प्रश्न है हमारा इससे संबंधित, पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है? तो पृथ्वी से सूर्य की दूरी भी पूछी जाती है और वैसे तो चौदह करोड़ छियानवे लाख दो सौ किलोमीटर के करीब होती है, पर हम राउंड फिगर में इसे पंद्रह करोड़ किलोमीटर भी कह देते हैं। तो दोनों ही चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा, इतनी दूरी हमारी रहने वाली है। तो दोस्तों ये थे कुछ प्रश्न जो कि हमारे आदित्य L1 mission से संबंधित थे। प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपने जो समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं जल्दी ही एक और नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।